प्रेंड्स, सबसे पहले मैं आप सभी को और दुनिया भर के लोगों को और विशेश कर क्रिश्चिन कॉमुनिटी को आज की इस भाहत्मपू परव पर अनेक अनेक शुकामना है दूँगा, मेरी क्रिस्मस. यह मेरे लिए बहुत सुखद है कि स्पेश्चियल और सेक्रेड अवसर पर आप सब मेरे निवास्थान पर आए हैं, जब इंडियन माइनोरेटिव फाउंडेशन ने यह प्रस्ताव रखा था, कि हम सब मिलकर क्रिस्मस मनाए, मैंने आगा, क्यों ने मेरे यहां मनाए? और उसी मैंसे एक आरकम बन गया, तो मेरे लिए बहुत खुशी का अवसर है, अनिल जी ने मुझे बहुत मदद की, मैं उनका विश्यस्तुप से आबारी हूँ, इस पहल के लिए मैं माइनोरेटिव फाउंडेशन का भी बहुत आबारी हूँ, क्रिश्यन कम्यूनिटी के साथ तो मेरा सम्मन कोई नया नहीं है, बहुत पुराना बड़ा आत्मियन आता रहा है, और बड़े वाम रिलेशन्स रहे हैं, गुजरात का सीएम रहने के दोरान, मैं इसाई समुदायव और उनके लीडर्स के साथ, अक्सर मेरा मिलना जुना रहता था और मैं मनिजगर जहां से चुनाव ड़ता था, वहां बहुत बड़ी मात्रा में आबादी भी है, इसके काण मेरा स्वाभाविक नाता रहता था, कुछी वर्ष पहले मुझे दे होली पोप से मिलने का भी सवभागी मिला था, वो वाकई मेरे लिए बहुत ही यादगार पड़ था, हमने इस धर्ती को बहतर जगह बनाने के लिए, सोशल हार्मनी, ग्लोबल ब्रदर हूट, क्लामिट चेंच और इंक्लूजिव डवलिप्मेंट, ऐसे कई भिशहों पर, और लंबे समय तक बैठ करके बातें की थी, फ्रेंट्स, किसमस बो दिन है, जब हम जिसस क्राइस के जन्म को सलिब्रेट करते हैं, ये उनकी लाइफ मेसेज और वैल्यूज को भी याद करने का अवसर है, जिसस ने करुणा और सेवा के मुल्यों को जीया है, उन्होंने एक ऐसा समाज बनाने के लिए काम किया, जिसमें सब के लिए न्याय हो, और जो समाज समावेश्ची हो, इंक्लूजिव हो, हमारे देश की विकास यात्रा में, यही मुल्य, एक गाइडिंग लाइट की तरह हमें रास्ता दिखा रहे हैं, सात्यों समाज जिवन की अलग दधाराओं में, हम ऐसे कई समान मुल्य दिखते हैं, जो हम सबको एक जूट करते हैं, उदान के लिए, पवित्र बाइबल में कहा गया है, कि इस्वर ने हमें जो भी उपहार दिया है, जो भी सामर्थ दिया है, उसका उप्योग हम दूसरों की सेवा के लिए करें, और यही तो सेवा परमो धर्म है, तो होली बाइबल में सत्य को बहुत महत्व दिया गया है, और कहा गया है कि सत्य ही हमें मुक्ति का मार्ग दिखाएगा, और संयोग देखिए, सभी पवित्र उपनिशदों ने भी ultimate truth को जानने पर फोकस किया है, ताकि हम स्वयम को मुक्त कर सके हैं, हम अपने साजा मुल्यों और हमारी साजी विरासत पर फोकस करके एक साथ आगे बढ़ सकते हैं, 21 सदी के आधुरिक भारत के लिए ये सहयोग, ये सामंजश्य, सबका परयास कि ये भावना भारत को नई उचाई पर ले जाएगी, साथियों, दे होली पोप ने अपने एक क्रिस्मस एड्रेस में इसाम मसी से प्रात्ना के थी, कि जो लोग गरीबी खत्व करने में जुटे हैं, उन्हें उनका आशिरवाद मिले, वो मानते हैं कि गरीबी व्यक्ती की गरीमा को चोट पहुँचाती है, दे होली पोप के इन शब्दों में, उसी भावना की जलक है, जो विकास के लिए हमारे मंत्र में है, हमारा मंत्र है, सबका साथ, सबका विश्वास, सबका विकास, सबका प्रयास, सरकार के तौर पर हम यह सुनिशित कर रहे हैं कि विकास का फाइदा हर किसी तक पहुँचे और कोई इससे अच्छूता न रहे, इसाई समुदाय के कई लोगों तक, विश्व कर गरीबों और वन्चितों तक भी, आज देश में हो रहे विकास का लाप पहुँच रहा है, मुझे आद है, जब हमने फिसरिस के लिए अलग मंत्राले का गठन किया, तो इसाई समुदाय के बहुत सारे मुच्वारे भाइबैन, हमारे इस कदम की सारवजने करूप से सराना करें, मेरा भी सम्मान किया, मुझे बहुत अभिनिन्दन किया, साथियों, क्रिस्मस के इस अउसर पर, मैं देश के लिए, क्रिश्चन कम्यूनिटी के लिए, एक बात जुरूर योगदान करूँगा, कि आपके योगदान को भारत गर्व से स्विकार करता है, इसाई समुदाय ने, फ्रीडम मुव्मेंट में, महत्पपुन भूमी का निभाई है, फ्रीडम स्ट्रगल में, क्रिश्चन कम्यूनिटी के कई थिंकर्स और लीडर सामिल थे, गांदी जी ने स्वयम बताया था, कि नोन कोपरेशन मुवमेंट की परिकल्पना, सेंट स्टीफंस कॉलेज के प्रिंसिपल, सुशिल कुमार रूदर की छत्रा चाहे में प्रची गई थी, साथियों, इसाई समुदाय ने, समाज को दिशा देने में, निरंतर महत्पपुन भूमी का निभाई है, समाज सेवा में, क्रिश्चन कॉम्यूनिटी बढ़ चटकर हिस्सा लेती है, और आपकी कॉम्यूनिटी, गरीबों और बंचीतों की सेवा के लिए, हमेशा आगे रहती है, एजुकेशन और हिल्ट कैर, जैसे महत्पुन ख्षेत्र में, आज भी, पूरे भारत में, इसाई समुदाय के संस्थान बहुत बड़ा योगदान दे रहे हैं, फ्रेंट्स, 2047 तक, विच्सिद भारत बनाने का जो लक्ष है, इस लक्ष के साथ, हम अपनी विकास यात्रा को, तेज गती से आगे बढ़ा रहे हैं, लगातार कोशिश कर रहे हैं, इस विकास यात्रा में हमारे सबसे महत्वकुन साथी अगर कोई हैं, तो वो हमारे युवा है, निरंतर विकास के लिए ये बहुत आवशक है कि हमारे युवा फिजिकली, मेंटली और इमोशनली फीट और हिल्दी रहे हैं, इस उद्देश से चलाए जा रहे कई अभ्यान, जैसे फिट इंडिया, मिलेट्स का उपयोग, नूट्रेशन पर फोकस, मेंटल हेल्द के परती जागरुकता, और ड्रस्क के खिलाब अभ्यान, जनांदोलन बन चुके हैं, मैं क्रिश्चन कम्यूनिटी के लीडर से विशेश कर, जो एजुकेशन और हेल्टकर इंस्टिटिशन से जुड़े हैं, उनसे आगर करूँगा, कि वो इन विशेवों के प्रती लोगों को और जागरुक बनाएं, साथियों, क्रिश्पस पर गिप्स उभार देने की परंपरा है, मुझे भी बहुत ही पवित्र तुपा मिला अभी, और इसलिए इस अवसर पर हम ये विचार करें कि कैसे हम आने वाली पीडियों को एक बेटर प्लेनेट का उपहार दे सकते हैं, सस्टेनेबिलिटी, आज के समय की जरुरत है, लिविंग ए सस्टेनेबल लाइफस्टाइल, ये मिशन लाइब का सेंटरल मेसेज है, एक ऐसा इंटरनेशनल मूवमेंट है, जिसका नेत्रुत्व भारत कर रहा है, ये अभ्यान प्रो प्लेनेट पीपल को प्रो प्लेनेट लाइफस्टाइल अपनाने के लिए प्रेरित करता है, और प्रिसंपर जी ने जो छोटी किताब में ग्रीन कलर लाने के लिए कहा है न, उसका ये भी एक रास्ता है, और उधारन के लिए रियूजिंग और रिसाइकलिंग, बायो डिग्रेड़ेड़ मट्रियल्स का इस्तेमाल, मिलेट्स, स्री अन्न को अपनाना, मिनीबल कार्बन फूर्ट्प्रिंट वाले उत्पादों को खरीदना, ऐसी कई चीजों को हम अपनी डेली लाइव का हिस्सा बना सकते हैं, और बड़ा बदलाओं ला सकते हैं, और मैं मानता हूँ, क्रिस्चिन कॉम्यूनिटी, जो इतनी सोशली कॉंसियस होती है, वो इस मिशन में प्रमुप भूमी का निभा सकती हैं, नेत्रुत्व कर सकती हैं, साथियों, एक विशय बोकल फॉर लोकल का भी है, जब हम स्थानिय उत्पादों को बढ़ावा देते हैं, जो हम भारत में बनी बस्तों के अम्बेसेडर बनते हैं, तो ये भी तरह से देश सेवा ही है, बोकल फॉर लोकल के मंत्र के सभलता से, देश के लाखों लाख छोटे उद्धमियों को उनका रोजगार जुड़ा है, स्वरोजगार जुड़ा है, और इसलिए मैं क्रिशन कम्यूनिटी के लोकल के लिए और वोकल बनने के लिए, आप सब का मारदर्सन को मिलता रहे, ये मैं जरूर आगरह करूँगा, साथियों, एक बार फिर हम कामना करते हैं, ये फेस्टिव सीजन, हम एक राश के रूप में और मजबूत करें, सभी देश वाश्यों को और करीब लाएं, ये तोहार हमारी डाइवर्सिटी में हमें एक जूट रखने वाली बार्णिंग को मजबूत करें, आप सब को मेरी तरफ से फिर से बहुत-बहुत सुप्तामना हैं, और आप सब समय निकाल करके आए, और आप मुंबई से स्पेशली उस आयू में भी दोड़ करके आए, वसे मुझे आप में से कही हों कि निरंतर आशिरवाद मिलते रहते हैं, मुलाकात मारतशन मिलता रहता है, कि आज सब को एक साथ मिलने का मोका मिला, मैं फिर एक बार आपको धन्यवाद करता हूं, मैं इन बच्चों का विशेश रुप से अभार व्यक्ते करता हूं, कोहनों ने आज के हमारे इस परव को अपने स्वर से, अपने भावनाओं से और मजबूत बनाया है, इन बच्चों को मेरा बहुत-बहुत आशिरवाद, धन्यवाद.